चलिए बोल्ड का भी सेकेंड कोशन स्टाट करेंगा हम लोग कोशन को ध्यान से पढ़ना है डिजाइन लाप जॉइंट बिट्वीन टू प्लेट्स दो प्लेट है जिसको लाप जॉइंट की मदद से कनेक्ट करना है दोनों प्लेट का थिकनेस दिया तुमको 12 and 20 mm thick so as to transmit it transmitted so as to transmit factored load of 70 kilonauton using m16 bolt grade 4.6 diya and fe 410 plate diya ठीक है छलो data लाप जॉइंट आपको lab joint का design पुरा करना है पुरसेम पूरा से में जैसे तूंठ से 10 टलंट है जिसका किता बारा दूसरी टेंड से तूंट को लेप मतलब तो इनके बीच में हम लोग इसको बोल्ट अटाच करके कनेक्शन को बना सकते ठीक है तो बस में आप बताओ इसमें बोल्ट पे सिंगल रहेंगा कि डबल रहेंगा सिंगल को कटने के लिए एक ही मिलने वाला बोल्ट विल सब्जेक्टेट टू सिंगल सियर विकॉस इट विल कट फॉम दिस प्लेन ओनली ठीक है चलो तो लैप जॉइंट बोला मतलब याद रखना सिंगल रिपीट कर वहां देखो उसमें बोला है डिजाइन लैप जॉइंट लाँप का मतलब होता है दो प्लेट आए एक फ्लेम हो गॉइंट को उप्लेट नहीं हम ऐसा ऊइसा ओरफ करके जॉइन करके ROBरा व है कुल्ट नहीं हिए फ्लेन मिल रहा है तो लैब जॉइन्ट में हमेशा सिंगल शियर ही आएंगा क्या एंगा सिंगल सियर तो इस तू ट्रांस्पेट फैक्टर लोड पी उ दिया है पैक्टर लोड कित दिया है सेवेंटी किलो न्यूटन का यूजिंग एम 16 बोल्ट तो दी फॉर दामेटर ऑफ बोल्ट यूदिया है 16 मिलिमेटर का ठीक है तो दी नॉट क्या होगा 16 प्लस टू 18 मिलिमेटर ग्रेड फॉर पॉर पॉइंट शिक्स का बोल्ट है तो एफ यू भी होजाएंगा 400 न्यूटन पर mm स्क्वेर और एफ फॉर वन जीरो का प्लेटर जिसमें अल्टिमेट स्ट्रेस होजाएंगा 410 न्यूटन पर mm स्क्वेर ठीक है एग्जैक्ली सेम कोशन है जो हमने लास्ट क्लास में किया था ठीक है दोड़ ए़ कर दो वो rifती है इसका पहला स्टेप शीयस तें तो बोल्ट मतलब वीडियस डार्क करो दे वीडियस बी फॉर्मॉला क्या था फुब बाय अंडरूप 3 गामा एंबी एनन एंबी प्लस एनेस एस बी ठीक है बताओ फुबी किता है चार सो रूट 3 गामा एंबी 1.25 याद रखना सिंगल सियर है लैप जॉइंट पर आता है सिंगल सियर तो एनन होता है वन ठीक है एनस होता है जीरो एनन वन एनस जीरो एन भी होंगा पॉइंट सेवेंटी एट पाइवाए फॉर डायमेटर किता है यहां पर एम सिक्स्टीन ब का हुल स्थेर करेंगे लिकालां स्थचिंस को सिर्चिंघे लाइस है फोरिइंटी इचएट प्टॉन एन सेवन जाता है ट्विङट पंटे एक पैट इट्यॉन्टी सवन एक यहीटिछ मैं डिर्क्लिक हो भी शोलो तल दिखरो वीडी पीवी 2.5 KB DT FU by Gamma MB ठीक है तो इसमें KB निकालने के लिए आपको निकालना पड़ेंगा इह मिनिमम मतलब मिनिमम एच जिस्टन्स वो था 1.5 D0 D0 किता है 18 है ना इसको राउंड आप पर हो 30 कि अब निकालो पी मिनिमम मिनिमम पिच टू पाइंट फाइव डी डी है तो पी को लिए फट्टी ठीक है चलो अभी केवे निकाल लेंगे हम लोग केवी का फ़र्म लाव को माल बना केवी इस लेसर ओफ बोलो क्या था रितांचू पहला था इवाई 3D0 3D0 0.55 0.55 0.49 0.49 थर्ड है एफ यू बी बाई एफ यू चार सो बाई चार सो दस जिरो पॉइंट 975 लास्ट है वन सबसे छोटा कुन सा 0.49 ठीक है निकाल लो बीडीपी वी क्या था फ़र्मुला 2.5 के भी है पॉइंट 4.9 डी फॉर डामेटर किता है 16 का है थिकनेस बोलो थिकनेस क्या लेंगे दोनों पर से एक बारा है एक ट्वेंट एक ट्वेंटी है भारा मिनिमम देख विलो अले छूस मिनिमम तो बारा का थिकनेस चार्ट्व थिकनेस चार्ट्टो थास बाइड वन पॉईंट 25 डी पीडीपी देख 482 1.6 सब्सक्राइब तेवेंटी सेवेंटी सेवेंट वन फूर ठीक है तीफ्रे स्टेप में बोल्ट वेलो निकाल लो बोल्ट वैल्यू होता है मिनिमम आफ वीडी एस्बी और वीडी पीबी दोनों में से छोटा को ना टीट पॉट्ट नाइन सेंट वोटा है अ कि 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 अब लास्ट स्टेप में हिकालो नंबर अब बोल्ट्स अब लोड़ बोल्ट वैल्यू फैक्टर लोड़ किता है सेवेंटी बाइट ट्वेंटीट पॉट्ट नाइन जो बताव एन की तरफ टू पॉइंट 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 फॉर इसको राउंडव करो थ्रीवें थीक्ट लास्ट में इसका फ्रिकर्ट वा करना यहां पर एक बोल्ट आगा यहां दूसरा बोल्ट आगा यहां तीसरा बोल्ट आगा थीक्ट है खंग, भी बोल आगा यहां पंग हुआड को बोल्ट आगा है jeबार वह भीश पिच्वित तरटीन ऊता एज दियन थर प्लेटि तंड नहीं कर दो दो प्लेट कविट धिया न्हीं है अगर फ्लेट कविट धियां और यहां का यह फैक्टर लोड़े पी यू ये भी पी यू है चलो कॉपी कर लो उसको जिसके बाद हम लोग नेक्स कोशन करेंगे डबल कवर बट जॉइंट का ठीक है झाल, है क्या है